हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही हेल्दी, डिलीशियस और टेस्टी recipe जो कि वेजिटेबल से भरी हुई है। वो है हमारी मूंग दाल की इडली, जिसे आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकती हैं और इस सॉफ्ट और फ्लफ़ी इडली को आप नाश्ते में भी इंजॉय कर सकती हैं। देखिए ये कितना सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनता है। तो चलिए देखते हैं इस नाश्ते की recipe को। मूंग दाल की इडली को बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है 250 ग्राम मूंग का दाल, बिना छिलके वाली मूंग का दाल, जिसे मैंने डेढ़ घंटा पहले पानी में भिगो के रख दिया था ताकि ये फूल सके। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे आधे घंटे के लिए गर्म पानी में भी भिगो के रख सकती हैं, ये अच्छे से फूल जाती है। तो अब हम नेक्स्ट प्रोसेस के लिए क्या करेंगे कि अब हम दाल से पानी को निकाल देंगे, ड्रेन ऑफ कर लेंगे। तो दाल से मैंने पानी को निकाल दिया है। अब मैं यहाँ ले रही हूँ एक मिक्सर जार और इसमें डालेंगे दाल को। अभी हम पूरी दाल को नहीं पीसेंगे, इसमें थोड़ा-थोड़ा डालेंगे दाल और आधी दाल को मैंने बचा लिया है, जिसको हम सेकंड बैच में पीस के तैयार करेंगे। तो अब मैं अब मैं यहाँ ले रही हूँ दही, जो कि फ्रेश दही है, बिल्कुल ताज़ी दही है। ये हमारे घर की बनी हुई दही है। आप यहाँ खट्टे दही को ना लें, थोड़ा बहुत खट्टा हो तो चलेगा, पूरा खट्टा दही ना ले। और इसको पीसते समय हम इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करेंगे। जब मुझे ज़रूरत होगी तो थोड़ा बहुत पानी आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो अब हम इसका, इसको पीस के इसका स्मूथ बैटर तैयार कर लेंगे। इसका स्मूथ बैटर मैंने पीस के तैयार कर लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी को आप देख सकते हैं, ना ही ये बहुत मोटा है और ना ही बहुत पतला है। अब इस बैटर को हम एक बॉल में निकाल लेंगे। सारे बैटर को मैंने बॉल में निकाल लिया है। अब हम इसमें कुछ वेजिटेबल्स को ऐड करेंगे। मैं यहाँ ले रही हूँ कटी हुई कैबेज, जो कि दो चम, छोटे चम्मच हैं, जिसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। दो बड़े चम्मच गाजर, जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। और मैं यहाँ ले रही हूँ थोड़ी सी शिमला मिर्च।
और कद्दूकस किया हुआ अदरक लिया है मैंने। अदरक डालने से इसका स्वाद जो है बहुत ही अच्छा आएगा। और मैं यहाँ ले रही हूँ एक हरी मिर्च कटी हुई, ये मैंने यहाँ मोटी वाली हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है जो कम तीखी होती है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ ले रही हूँ प्याज, जो कि दो बड़े चम्मच है, उसे भी मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि हमारे जो वेजिटेबल्स हैं वो बैटर में जाके अच्छे से मिक्स हो जाए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कटी हुई हरी धनिया। हरी धनिया डालने से जो है इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और इसकी जो देखने में लुक है वो भी बहुत अच्छी आएगी। तो इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हम इसे कर देते हैं अच्छी तरीके से मिक्स। अब हम इसमें लगाएंगे तड़का। तो तड़का लगाने के लिए अब हम चलते गैस चूल्हे की तरफ। मैंने लिया यहाँ तड़का पेन और उसमें डाला है थोड़ी सी डेढ़ चम्मच जितना कुकिंग ऑयल। तेल गरम हो गई है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच राई। राई तड़क गई है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ हींग और ये है हमारी कड़ी पत्ता, जिसे मैंने धोके छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो ये तड़का हमारा तैयार हो गया है। गैस फ्लेम को कर देती हूँ ऑफ और इस तड़के को जो है हम डाल रहे हैं बैटर में। बैटर में जो है आप तड़का ज़रूर लगाएं। तड़का लगाने से जो है इसका जो स्वाद है, इसका जो टेस्ट है ना, वो एकदम दुगना हो जाता है। तो आप तड़का लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा, इससे ये काफ़ी टेस्टी हो जाता है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, और नमक डाल के इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे ताकि हमारा जो नमक है वो बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें मिक्स हो जाए। अब मैं डाल रही हूँ इसको फ्लफ़ी बनाने के लिए इसमें डाल रही हूँ इनो। इनो जो है हम सबसे लास्ट में ऐड करेंगे और इसे हल्के हाथों से ही मिक्स करेंगे। इसे बहुत ज़्यादा ज़्यादा देर ज़्यादा देर तक हम इसे चला के नहीं रखेंगे। इसे हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं ये काफ़ी जो है फूल गया है और काफ़ी हल्का महसूस होता है, काफ़ी हल्की हो जाती है हमारी बैटर। तो इसे इनो को हम मिक्स कर दिए हैं और मैं इसमें इसको जो है मैं इडली मोल्ड में डाल रही हूँ। इडली मोल्ड को जो है मैंने ग्रीस कर लिया है और ग्रीस करने के बाद जो है मैं बैटर को उसमें डाल रही हूँ। एक बात का आप ज़रूर ध्यान रखें कि जब भी आप बैटर में इनो को ऐड करें तो आप जितना बैटर आप बनाने वाले हो ना, उतने ही बैटर में इनो ऐड करें। तो मैंने, मैं यहाँ सारी इडली को एक साथ बना रही हूँ, इसलिए मैंने इनो को जो है सारे बैटर में एक साथ ऐड कर दिया है।
अगर आप थोड़ी देर बाद बनाने वाले हो या आधे घंटे बाद बनाने वाले हो तो ये जो है आपकी कोई इडली फूलेगी और कोई इडली जो है नहीं फूलेगी, तो इसलिए इनों को एक ही साथ ऐड ना करें। तो अब मैं यहाँ ले रही हूँ इडली मेकर और इडली मेकर में मैंने पानी डाल दिया है। पानी हमारी गर्म हो चुकी है। अब मैं जो है इडली मोल्ड को जो है इसमें प्लेस कर दूँगी। अगर आपके पास इडली मोल्ड नहीं है तो इस रेसिपी को आप कटोरी में भी बना सकते हैं या थाली में भी बना सकते हैं और उसे स्टीमर में डाल के स्टीम कर दें। अब मैं लिड को कर देती हूँ बंद और इसे पंद्रह मिनट के लिए हम इसे स्टीम होने देंगे। ये पंद्रह मिनट हो गई है। अब मैं चेक कर लेती हूँ। गैस फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब मैंने यहाँ लिया है टूथपिक और टूथपिक को इसमें इंसर्ट कर रही हूँ। देख रही हूँ कि हमारी जो इडली है वो परफेक्ट बनी है या नहीं। तो इडली जो है हमारी परफेक्ट बन के तैयार हुई है क्योंकि टूथपिक जो है बिल्कुल साफ़ निकली है। अब मैं इसको डिमोल्ड करने के लिए मैंने यहाँ चाकू लिया है। चाकू या स्पून की हेल्प से जो है इडली को हम डिमोल्ड कर लेंगे। ये बहुत ही ईजिली जो है डिमोल्ड हो जाती है। तो सारे इडली को हम यहाँ निकाल के अरेंज कर लेंगे। सारी इडली को मैंने यहाँ पे निकाल लिया है। ये देखने में काफ़ी डिलीशियस लग रही है और काफ़ी टेस्टी लग रही है और मैंने इसे नारियल की चटनी के साथ सर्व किया है। तो देखिए ये कितनी सुपर डिलीशियस और कलरफुल इडली बनी है। मैं इस ये काफ़ी सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनी है। मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए ये कितनी अच्छी दिख रही है, काफ़ी टेस्टी और डिलीशियस लग रही है। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में देंगे तो बहुत बच्चे भी बहुत ही इंजॉय करके इस रेसिपी को, इस इडली को खाएंगे और ये काफ़ी हेल्दी इडली है। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching the video.